Hello viewers, welcome to Jannat Diaries. Viewers, आज मैं आपके साथ दोबारा से एक सिंधी रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे सिंधी में बोलते हैं Busri. ये एक मीठी रोटी होती है जो बनती है गुड़ से और makhan से। बहुत ही ज़्यादा लजीज और डिलीशियस बनती है और हमारे घर में तकरीबन सर्दियों के मौसम में ये हर रात को बनाते हैं और भाई बहन सब बहुत ही स्पेशली इसको मज़े से खाते हैं और अम्मी से स्पेशली रिक्वेस्ट करके ये बनवाते हैं। तो चलिए, ये एक डिलीशियस सी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, आप नोट कर लीजिए इसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे। व्यूअर्स, Busri बनाने के लिए हमें सिर्फ 3-4 चीज़ों की ज़रूरत है। रोटी हम जिस आटे से बनाते हैं नॉर्मली वही आटा आपने गूंद लेना है। उसके साथ चाहिए आपको बहुत सारा ढेर सारा makhan और उसके साथ चाहिए आपको गुड़, लेकिन पाउडर फॉर्म में जो गुड़ होता है वो हमें चाहिए। व्यूअर्स, यहाँ पे सिंपली आपको एक रोटी बनानी है, जैसे हम घर के लिए रोटियाँ बनाते हैं वैसे ही। ये बात याद रखिएगा कि ये जो मीठी रोटी है Busri, इसमें एक Busri बनाने में 2 रोटियां आती हैं, तो हमें यहाँ पर एक Busri बनाने में 2 रोटियां चाहिए होंगी। मैं क्योंकि एक ही बना रही हूँ, ज़्यादा नहीं बना रही, तो मैं सिर्फ इसके लिए 2 ही रोटियां बनाऊँगी। ये एक रोटी बन गई है, मैं इसको फ़िलहाल प्लेट में रख रही हूँ और दूसरी रोटी बनाती हूँ। व्यूअर्स, ये बहुत ही ज़्यादा easy है और बहुत ही डिलीशियस बनती है। और आप ये makhan भी साइड में देख रहे हैं, एक प्लेट में कितना सारा makhan मैंने रखा हुआ है, ये सारा makhan इसमें जाएगा। मज़े की बनती है बहुत ही ज़्यादा और हमारे घर में तो ये सर्दियों में तकरीबन डेली शाम को और रात को बनती है। आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, छोटे बच्चों के लिए भी स्पेशली। ये देखिए, दूसरी सेकंड रोटी भी बन गई। दोनों रोटियां अब हमारी तैयार हैं। तो मैं आपको बताती हूँ कि हमें इसे किस तरह से तवे पर डालना है और गुड़ वगैरह किस तरह इसमें डालना है। व्यूअर्स, तवे पर आपने फ्लेम बिल्कुल बिल्कुल ही लो रखना है और आपने एक रोटी को तवे पर डालना है और इस तरह से ये गुड़ आपने सारा उसके ऊपर बिछा देना है, डाल देना है। आप देख सकते हैं गुड़ मैंने पाउडर फॉर्म में लिया है। बिल्कुल ही पहले आपको फ्लेम लो रखना है क्योंकि इसकी सेटिंग में थोड़ा टाइम लगता है, तो आपके हाथ भी जल सकते हैं और रोटी भी जल सकती है। और दूसरी रोटी इस तरह से आपको उसके ऊपर लगा के और इस तरह साइड्स उसकी बंद कर देनी है।
अच्छे से बंद कीजिएगा ताकि गुड़ वगैरह निकले नहीं इसमें से। अब आप थोड़ा फ्लेम तेज़ कर सकते हैं इस स्टेज पर, क्योंकि आपने इसकी सेटिंग सारी कर ली है। तो अब आप इसकी फ्लेम भी तेज़ कर सकते हैं और थोड़ी देर के बाद इस पर अगर आपके पास ऑयल हो तो आप वो भी लगा सकते हैं इस तरह से। अब इसको टाइम है जब तक ये थोड़ी पक जाए। व्यूवर्स, अगर आप इसको इस तरह से ना उठा पाएँ और पलट ना सकें तो आप एक प्लेट की मदद से भी इसको पलट सकते हैं। एक स्टील की प्लेट लेके उससे भी इसको उठा सकते हैं अगर आपके साथ ये इस तरह से इसकी सेटिंग ना हो तो। अब टाइम टू टाइम आप इसको दोनों साइड से पकाते रहेंगे जब तक ये अच्छे तरीके से पक नहीं जाती और गुड़ जो है वो एक शीरे की शक्ल में जब तक इसमें तब्दील नहीं हो जाता। व्यूअर्स, अब बस इसको इसी तरह पलटना है और टाइम टू टाइम इसकी साइड चेंज करते रहना है ताकि ये दोनों साइड से अच्छी तरह से पक जाए। दोनों साइड से जितनी अच्छी क्रंची बनेगी तो उतना ज़्यादा ये खाने में मज़ा भी देगी। ये देखिए, इसको पलटने के लिए मैं भी दो दो चीज़ें यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इसकी सेटिंग और इसको मैनेज करना थोड़ा मुश्किल भी होता है, लेकिन बनती इतने मज़े की है कि फिर बंदा मुश्किल ले ही लेता है। ये तकरीबन अब रोटी पक चुकी है। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा गुड़ का जो शीरा बन चुका है वो इसमें से कभी कभी बाहर भी आ जाता है। कितनी डिलीशियस बनी है और बहुत ही इतनी ही खाने में भी मज़ेदार है। तो चलिए अब मैं इसको डिश आउट करती हूँ। व्यूअर्स, रोटी तो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें मक्खन ऐड करते हैं। इस तरह से आप इसके ऊपर सारा मक्खन भी लगाएंगे और इसके बीच में जो दो रोटियां बनी हैं, जिस बीच में जो गुड़ है जहाँ पर, वहाँ पर भी आपने मक्खन डालना है बहुत सारा। वाओ यम्मी, मेरे मुंह में तो बिल्कुल पानी आ रहा है। इतनी डिलीशियस है कि मैं आपको क्या बताऊं। आप इसको ज़िंदगी में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। व्यूअर्स, सिंधी रोटी Busri बिल्कुल रेडी है। ये देखिए आप, ये मक्खन और गुड़ का शीरा किस तरह से बन चुका है और उसके ऊपर भी देखिए कितना ज़बरदस्त मक्खन वाह, मैं आपको क्या बताऊं कि ये खाने में कितनी डिलीशियस है। आप इसको एक मरतबा ज़रूर बनाइएगा, आपका दिल बार बार बनाने के लिए कहेगा। और व्यूअर्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो काइंडली मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक आती रहे। तो किसी नई वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। और हाँ, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो किसी नई रेसिपी में फिर मिलेंगे, किसी नई वीडियो के साथ, किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक अल्लाह हाफिज़।